Hello guys, welcome to my channel. My name is Sachin and I hope you all are fine. So dear boys and girls, आज हम लोग बात करेंगे jee main 2021 20 और 22 जुलाई का सेकेंड शिफ्ट का मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए, तो उसको शुरू से लेके लास्ट तक देखिएगा। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and don't forget to press the bell icon to get each and every updates from us. तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। 20 और 22 जुलाई का एग्जाम खत्म हो चुका है और अगर हम लोग पेपर लेवल का बात करें तो केमिस्ट्री का पेपर इजी था, फिजिक्स का पेपर मीडियम था और मैथ का पेपर दोनों ही शिफ्ट में हार्ड था। तो एक बात आप लोग नोटिस कीजिएगा कि आप लोग को अब अच्छा परसेंटाइल लाने में आप लोग को ज़्यादा मार्क्स स्कोर करना पड़ेगा क्योंकि कंपटीशन इंक्रीज हो चुका है। चलिए अब बात करते हैं 22 जुलाई का शिफ्ट 2 का एक्सपेक्टेड मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल। तो 90 परसेंटाइल के लिए आप लोग को 100 प्लस मार्क्स चाहिए, 95 परसेंटाइल के लिए 125 प्लस मार्क्स, 96 परसेंटाइल के लिए 135 प्लस मार्क्स, 97 परसेंटाइल के लिए आप लोग को 144 प्लस मार्क्स और 98 परसेंटाइल के लिए आप लोग को 155 प्लस मार्क्स और 99 परसेंटाइल के लिए आप लोग को 185 प्लस मार्क्स। तो चलिए अब बात करते हैं 22 जुलाई शिफ्ट 2 का मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल। तो 90 प्लस परसेंटाइल के लिए 120 प्लस मार्क्स, 95 परसेंटाइल के लिए 140 प्लस मार्क्स और 96 परसेंटाइल के लिए 150 plus marks, 150 plus marks, 97 percentile के लिए 160 प्लस मार्क्स और 98 परसेंटाइल के लिए 180 प्लस मार्क्स और 99 परसेंटाइल के लिए 195 प्लस मार्क्स। तो अभी जो मैंने आप लोग के साथ डेटा शेयर किया ये 100% एक्यूरेट नहीं हो सकता है, थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। इससे आप लोग को एक आइडिया मिल जाएगा कि अगर आप लोग का टोटल मार्क्स इतना है तो आप लोग का कितना परसेंटाइल बन रहा है। और अगर आप लोग का एग्जाम अच्छा नहीं किया तो पैनिक और डिस्टर्ब होने में अपना टाइम वेस्ट मत कीजिए। फोर्थ अटेम्प्ट का प्रिपरेशन कीजिए और उसमें अच्छा मार्क्स स्कोर कीजिए और अच्छा NIT college, अच्छा परसेंटाइल गेन कीजिए। तो चलो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो।